तो भाई लोग, इंडियन सिनेमा डंकी देखने के तुरंत बाद मैं गया Hollywood की फिल्म, बेसिकली DC की Superhero फिल्म Aquaman 2 देखने, Aquaman 2 देखने, Aquaman and the lost kingdom, which is basically a direct sequel of first Aquaman movie. So मुझे एक्स्ट्रा बताने की जरूरत नहीं है कि इस मूवी को देखने के लिए you need to watch the first part. तो कैसी है ये मूवी, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखो, I am a superhero fan, ठीक है, एंड फॉलो करता हूं मार्वल एंड DC के यूनिवर्स से जुड़ी ऑलमोस्ट हर एक फिल्म को। पर आजकल पता नहीं क्यों मार्वल या DC की तरफ से बहुत ही रेयर ऐसा कंटेंट आ रहा है जिसे एक डाई हार्ड फैन की तरह एंजॉय किया जा सके। बट स्टिल मैं ये मूवी देखने गया, बट एक बहुत ही बुरी बात हुई मेरे साथ, या कहे कि पोपट हो गया, क्योंकि मैंने कुछ दिनों पहले जब Aquaman Aquaman, Salaar and Dunki book my show पर आए थे तो तभी Aquaman की टिकट Hindi Dubbed शो के लिए बुक कर दी थी। बट अचानक से नागपुर के सारे शोज कैंसिल कर दिए गए जो भी हिंदी में है। एंड एक थिएटर ओनर से बात करने के बाद पता चला कि Hindi Dubbed शो बस इसीलिए कैंसिल किए गए हैं ताकि लोग डंकी देखने ज्यादा क्वांटिटी में जा सके। मैं बोला बट एनीवेज, मैंने फिल्म देखी थ्री डी में, वो भी इंग्लिश में, एंड ट्रस्ट मी, Aquaman की फर्स्ट मूवी इस मूवी से ज्यादा स्टोरी बेस्ड थी एंड ज्यादा ग्रिपिंग थी। सो Aquaman जो है फर्स्ट पार्ट में अपने भाई को जहां किंगडम से बाहर करके खुद किंग बन जाता है, इस पार्ट में वो अपने ब्रदर को वापस ला रहा है क्योंकि ब्लैक मैंटा जो है वो अपने पिता के मौत का बदला लेने वापस आ गया है और इस बार उसके हाथ लग चुका है ब्लैक ट्राइडेंट, जिसकी पावर से वो और भी शक्तिशाली हो चुका है। सो अब वो उससे कैसे लड़ेगा, भाई की मदद कैसे लेगा और उसका भाई उसका सच में साथ देगा या पिछली बार की तरह दोनों भाइयों में फिर से कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाएगी, वो आप इस मूवी में देखोगे। हालांकि इस मूवी के विजुअल्स काफी अच्छे हैं एंड फाइट सीन्स एंड जितना भी एक्शन है वो आपके आंखों को एंटरटेनमेंट का सुख जरूर देगा। स्पेशली सेकंड हाफ में एक ऑलमोस्ट 15 से 20 मिनट का फाइट सीक्वेंस है which is very good. But story line as but story line as usual बाकी Superhero मूवीज की तरह ही है एंड काफी ज्यादा प्रेडिक्टेबल बन जाती है। हाँ, लास्ट तक रुकना जरूरी है कि नहीं, एक मिड क्रेडिट सीन है जो किसी काम का नहीं है, but post credit first credit scene के बाद उठकर चले जाना। मैंने बहुत टाइम पास किया, मैं लिटरली मैं वेट करता रहा कि कुछ ना कुछ मतलब पोस्ट क्रेडिट में आएगा, लेकिन नहीं, रुकने की जरूरत नहीं है। मे बी इसलिए कोई पोस्ट क्रेडिट नहीं है क्योंकि इस फिल्म के बाद DCEU टोटली रीबिल्ड होने वाला है, सो क्रेडिट सीन देकर भी कोई मतलब नहीं बनता। बाकी overall it's a good watch movie, 3 stars from my side. मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय, खत्म, जाओ।